हेलो गाइस, मेरा नाम सक्षम डोबरियाल है। ये Nrx knowledge channel है जहाँ पर मैं हमेशा की तरह बातें करता हूँ ड्रग के बारे में और आपको हमेशा ड्रग के बारे में नॉलेज देता रहता हूँ। तो जैसे कि मैं कह रहा हूँ कि आजकल मैं थोड़ा ड्रग के बारे में कम और थोड़ा ना एक वर्ड पे जैसे रहता है ना, जो जो वर्ड्स रहते हैं, जैसे कि आप सब लोगों ने थोड़े सुने होंगे जो मेडिकल बैकग्राउंड से हैं भी और मेडिकल बैकग्राउंड से नहीं भी हैं, तो उनको भी मैं बताना चाह रहा हूँ कि कुछ आपने वर्ड सुने होंगे। जैसे कॉमनली अभी मैंने वीडियो बनाई थी सेडेटिव, हिप्नोटिक, इन सब कुछ टर्मिनोलॉजीज़ के ऊपर वीडियो बनाई थी कि इनकी क्या रहता है, क्या इनका मतलब रहता है, सुने बहुत होंगे। तो एक शब्द और है वो है Anesthesia. ये सब आपने सुना होगा कि Anesthesia एक शब्द है, सुना भी होगा, पिक्चरों में देखा भी होगा, अस्पताल में भी देखा होगा कि एनेस्थेटिक एजेंट्स का इस्तेमाल करा जाता है ऑपरेशन से पहले। ये आपने बहुत कॉमनली ये चीज़ ये सुनी होगी, देखी होगी सीरियलों में या फिल्मों में, या हर जगह देखी होगी। लेकिन Anesthesia होता क्या है उसके बारे में हम बात करेंगे और ये वीडियो आज की रहेगी कि Anesthesia सचमुच में क्या होता है, ठीक है, Anesthesia के प्रकार क्या होते हैं, ठीक है, उसके बारे में ये हम आ, बात करेंगे, क्या रहता है, पूरी की पूरी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे इस टॉपिक के ऊपर। सबसे पहली बात है कि Anesthesia क्या होता है। Anesthesia का मतलब एक ग्रीक शब्द है, क्योंकि पूरी की पूरी आप जो फिलोसफिकल चीज़ें भी देख रहे हैं या फिर आप कोई विज्ञान की बातें देख रहे हैं, वो सारी चीज़ें क्या है कि ग्रीक से आई हैं, ठीक है, हम इसको यूज़ करते हैं। तो यूज़ करने पे हमें जब पता चलता है कि Anesthesia, तो Anesthesia को दो शब्द में टूटा आ, तोड़ा जा रहा है यहाँ पर, जिसमें Anesthesia का जो एन शब्द है उसका मतलब होता है विदाउट, मतलब किसी चीज़ की हमें ज़रूरत नहीं है, विदाउट मतलब उसको छोड़कर। और एस्थीसिया जो शब्द है, जो आ, शब्द है, उस चीज़ का मतलब क्या है, आपका जो एस्थीसिया रहता है उसका मतलब है कि आप एक तरह से कह सकते हैं किसी चीज़ को आप ना फील नहीं कर पा रहे, किसी आ, मतलब आप कह सकता हूँ कि किसी चीज़ की ना आपको सेंसेशन, मतलब कोई भी चीज़ जो आपके आसपास है उसकी अवेयरनेस आप कह सकते हैं, ठीक है, अवेयरनेस आपकी जागरूकता, ठीक है, और कोई चीज़ को आप फील नहीं कर पा रहे, तो क्या है कि आपकी जो सेंसेशन है और जो अवेयरनेस है वो लॉस हो रखी है, ठीक है। Anesthesia जो है शब्द, उसका सिंपली मतलब ये है कि आप कह सकते हैं कि एक टेम्पररी लॉस है, एक रिवर्सिबल लॉस है सेंसेशन और अवेयरनेस का, ठीक है। ये आपका फुल बॉडी भी हो सकता है Anesthesia, जिसे हम जनरल Anesthesia कहते हैं, मतलब कि जो आपने देखा होगा सर्जरी से पहले पूरी बॉडी को सुलाया जाता है ताकि सर्जरी में आपका जो है दर्द कम हो, ठीक है। देखा होगा आपने पिक्चरों में जैसे क्लोरोफॉर्म को ऐसे अटैक कर देते हैं, ठीक है, ऐसे क्रिमिनल लोग अटैक करते हैं। हालांकि ऐसे नहीं होता है कि बिल्कुल ही एकदम से उसको सूंघ के हो जाता है, कुछ मिनट रख के। या आपने देखा होगा कि इंजेक्शन के थ्रू क्या रहता है, पेशेंट को बिल्कुल बेहोश करा जाता है और उसकी सर्जरी आराम से करी जा सकती है ताकि उसको दर्द ना हो, ठीक है। तो वो क्या होते हैं, वो जनरल Anesthesia होते हैं, ठीक है। और एक होते हैं लोकल Anesthesia, ठीक है। मैं यहाँ पर कुछ तीन चार Anesthesia के बारे में बताऊंगा, टाइप के बारे में, बट मैं आपको बताऊंगा एक जनरल होता है और एक लोकल होता है, जिसको हम ज़्यादातर देखते हैं। लोकल एनेस्थेटिक क्या होता है, जो एक पर्टिकुलर जगह को सुन करते हैं, ठीक है, इस चीज़ के बारे में बात करते हैं। हम थोड़ी ना इसकी हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले अगर मैं हिस्ट्री की बात करूँ तो 54 से six, fifty, sixty three A D के आसपास की बात है।
एक बहुत बड़े फिलोसफिक फिलोसफर थे, बहुत प्रभावशाली वाणी रखने वाले, बहुत ही वैज्ञानिक आप कह सकते हैं आ, आ, सोच के इंसान थे, बहुत ही दार्शनिक इंसान थे, ठीक है, फिलोसफिकल हम कह सकें। उनका नाम था क्या बोलते हैं, डाइसोक्राइट्स, ठीक है। डाइसोक्राइट्स बहुत फेमस थे, अब मुझको याद नहीं आ रहा है, साइंटिस्ट थे, ठीक है। इनका बहुत बड़ा रोल फार्माकोग्नोसी में भी है, ठीक है। तो ये जो साइंटिस्ट थे, ठीक है, और फार्मासिस्ट भी रहे हैं शायद मेरे ख्याल से, ठीक है। तो इनमें क्या, इन्होंने क्या करा कि एक ना जो आ, क्या बोलते हैं, आर्मी का जो आ, जवान था, ठीक है, जो वैसे वॉर लड़ते थे, उन्होंने मैंड्रिक प्लांट को लिया और उसके साथ ना वाइन को बॉयल बॉयल किया और उसके ना घाव पे लगाया। तो उसके घाव जो थे ना वो कुछ टाइम के लिए ना सुन हो गए और उसको दर्द बिल्कुल भी नहीं हुआ। तो ये बहुत पुराने टाइम से ना इस चीज़ की क्या बोलते हैं चीज़ चल रही है। और उस टाइम पे प-, उनको पता चला कि एक ऐसी एक दवाई उन्होंने ऐसे टाइप में बनाई है जिसको हम Anesthesia कह रहे हैं। उन्होंने शब्द दिया Anesthesia. अब Anesthesia ये शब्द क्या, शब्द से क्या हुआ तो हमें पता चल रहा है कि एक पर्टिकुलर जगह पे उन्होंने क्या करा, उस घाव को सुन कर दिया, वहाँ पर दर्द नहीं हो रहा था और कुछ टाइम पीरियड के लिए, कुछ टाइम पीरियड के लिए दर्द चला गया था, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ था कि 1799 में हम्फ्री डेवी नाम के एक साइंटिस्ट आए थे। हम्फ्री डेवी नाम के एक साइंटिस्ट ने क्या करा था, नाइट्रस ऑक्साइड ली थी और नाइट्रस ऑक्साइड से उन्होंने बोला कि मैंने एक एनेस्थेटिक एजेंट बनाया है और नाइट्रस ऑक्साइड भी बहुत अच्छा एनेस्थेटिक एजेंट काम करता है, लाफिंग गैस भी बोल लो, ठीक है, उसकी एनाल्जेसिया प्रॉपर्टी भी होती है, ऐसे करके था, ठीक है। उसके बाद जैसे जैसे करके ऐसे ऐसे रिसर्च होती रही, फिर हमें बहुत सारे एनेस्थेटिक एजेंट्स मिले, वो भी मे बी वो लोकल एनेस्थेटिक हो सकते हैं, जनरल एनेस्थेटिक हो सकते हैं, रीजनल एनेस्थेटिक हो सकते हैं, वगैरह वगैरह। एनेस्थेटिक को बनाने का सिंपली पर्पस ये था कि कोई भी अगर आपको दर, आ, एक जगह पे अगर कोई आपको घाव हो रखा है, ठीक है, कोई एक जगह पे आपको सर्जरी करनी है, कुछ करनी है, तो उस जगह, एक जगह या फिर पूरी बॉडी का हम ले सकते हैं, तो उस जगह को सुन कर दिया जाए, जिससे इंसान को क्या है कि आसपास की चीज़ें अवेयर ना हो, उसे कोई सेंसेशन फील ना हो और आराम से काम का प्रोसीजर हो सकता है। Anesthesia की एक प्रॉपर्टी ये है कि Anesthesia रिवर्सिबल और टेम्परेरी लॉस देता है सेंसेशन और अवेयरनेस का, मतलब ये कुछ देर तक दे सकता है, ये घंटे पे भी डिपेंड करता है अलग-अलग ड्रग के उस पर, लेकिन कुछ देर तक के लिए, ऐसा नहीं है कि परमानेंट दे देगा, परमानेंट दे देगा तो दिक्कत हो जाएगी, इसको कुछ देर के लिए होना चाहिए, कुछ टाइम के लिए आपकी उस जगह को पैरालिसिस स्टेज में इसको कर देता है, छोड़ देता है, ठीक है। अब बात करते हैं थोड़ा type ऑफ Anesthesia के बारे में कि type of Anesthesia कौन-कौन से। type of Anesthesia में सबसे पहले आता है लोकल एनेस्थेटिक एजेंट। ऐसे लोग, ऐसे एनेस्थेटिक एजेंट जो कि पर्टिकुलर एरिया को सुन कर देते हैं, सिर्फ एक छोटे से पर्टिकुलर एरिया को सुन कर देते हैं, ठीक है। कोई भी एक जगह पे आप उसको लगाते हो, उसकी सतह पे आप उसको लगाते हो एनेस्थेटिक एजेंट को, तो उस जगह को सुन कर देता है, आपको दर्द वो फील नहीं होता और वो जगह बिल्कुल एकदम से सुन हो जाती है। इसका एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, जैसे कि कभी-कभी आपके मुंह में छाले हो जाते हैं तो आपको एक डॉक्टर जेल देता है ओरासोर का, ठीक है, बहुत फेमस है ओरासोर, O R A S O R E ऐसे कुछ नाम से आता है।
इसके अंदर कुछ केमिकल्स होते हैं जैसे कि कॉम्बिनेशन होता है लिग्नोकेन और कॉलिन सैलिसाइक्लेट का। लिग्नोकेन जब भी मैंने बताया कि केन लग जाता है तो उसे लोकल एनेस्थेटिक कहता है। कोकेन, लिग्नोकेन, प्रोकेन, प्रिलोकेन, इन इन नाम से आता है, ठीक है। तो जब भी आप छाले पे उसको लगाते हैं तो आपके छाले सुन हो जाते हैं और कॉलिन सैलिसाइक्लेट जो रहता है वो आपका थूक बढ़ा देता है और सैलिसाइक्लेट और बैक्टीरिया को मारता है, ठीक है। एक और एग्जांपल ले, ले सकते हैं कि किसी की जब अकल दाढ़ आती है, जिसे कि हम कहते हैं विजडम टूथ, तो उसको निकालने के लिए भी डेंटिस्ट क्या करते हैं, लोकल एनेस्थेटिक एजेंट का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। पर्टिकुलरली एक स्मॉल रीजन को सुन करता है, पूरी बॉडी को सुन नहीं कर रहा है, बहुत बड़े पार्ट को सुन नहीं कर रहा है, ध्यान रखना इस चीज़ के बारे में। और एनेस्थेटिक एजेंट की प्रॉपर्टी होती है कि रिवर्सिबल और टेम्पररी कुछ टाइम पीरियड के लिए देता है। ये घंटे पर भी डिपेंड करता है, ड्रग के डोजेज पे भी, ठीक है, वेरी करता है। दूसरी चीज़ आती है सेडेशन। सेडेशन मैंने आपको बताया था, सेडेशन हिप्नोटिक में it kind of a twilight sleep, ठीक है, टॉयलेट स्लीप आपको देता है कुछ टाइम के लिए, आप काम हो जाते हो और जो भी डॉक्टर होता है वो ईजिली अपना प्रोसीजर काम कर देता है। ये जो रहता है सेडेशन, इस टाइम पीरियड में जब भी कोई डॉक्टर अपना काम करता है तो उसमें क्या होता है कि इस आ, में जब आपको सेडेट करेगा, जैसे काम करेगा, तो इसमें इंसान पूरी तरीके से अनकॉन्शियस नहीं होता है, पूरी तरीके से बिल्कुल भी बेहोश नहीं होता है, वो बिल्कुल आ, उसी फॉर्म में रहता है, बस उस जगह को पर्टिकुलरली सुन कर दिया जाता है या फिर वो इंसान काम हो जाता है। एंटी एंजाइटी ड्रग्स ऐसे भी काम करते हैं, ठीक है, ऐसे रहता है, ठीक है, ऐसी ऐसी चीज़ें रहती है, ठीक है। विजडम टूथ भी इसका एग्जाम्पल ही है, ठीक है। और क्या बोलते हैं, कोलोनोस्कोपीज करी जाती है, ठीक है, आपकी उसमें देखने के लिए, कोलोन को देखने के लिए कोलोनोस्कोपीज करी जाती है, तो वो भी इसका एग्जाम्पल है, ठीक है, ऐसे करके। एक होते हैं रीजनल Anesthesia. रीजनल Anesthesia क्या होते हैं? रीजनल Anesthesia से आप ये समझ लीजिए कि एक ना पर्टिकुलर एरिया पे तो होते हैं, ठीक है, लोकल Anesthesia से थोड़ा अलग क्यों है ये? रीजनल मतलब एक पर्टिकुलर एक रीजन पे है, और रीजन ना एक छोटी जगह से थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है। छोटी जगह से मतलब जैसे कि अगर मैं बात करूं कि मुझे अगर इसी जगह को सुन करना है तो इसी जगह के पर्टिकुलर पॉइंट पर लोकल एनेस्थेटिक काम करेगा। रीजनल Anesthesia पूरे हाथ पे काम करेगा, पूरे उस रीजन पे काम करेगा, ठीक है। हैंड सर्जरी करने के लिए या फिर चाइल्ड बर्थ को जो रहता है उसमें चाहे दर्द कम हो औरत को, तो उसको रीजनल एनेस्थेटिक्स का इस्तेमाल करा जाता है, ठीक है, ऐसे रहता है। लास्ट आते हैं जनरल एनेस्थेटिक पे। जनरल एनेस्थेटिक वो एजेंट होते हैं जो कि आपकी बॉडी पे काम करते हैं, ठीक है, पूरी बॉडी पे काम करते हैं। आपको क्या करते हैं, सी एन एस डिप्रेशन प्रोवाइड करते हैं, जैसे आप इसको ग्रहण करते हैं और पूरी बॉडी पे क्या होता है, आपके बॉडी पे ऐसे काम करना स्टार्ट करते हैं। ये जो स्टार्ट करते हैं ये सेरिब्रल कॉर्टेक्स से बेसल गैंग्लिया तक जाते हैं और फिर स्पाइनल कॉर्ड तक ये पहुंचते हैं और आपके जो नर्व सिग्नलिंग है, आ, सिग्नल जो जा रहे हैं उसको बिल्कुल डिप्रेस कर देते हैं पूरा का पूरा। जनरल एनेस्थेटिक एजेंट आपको रिवर्सिबल लॉस तो देते हैं, ठीक है, और इनका ज़्यादातर इस्तेमाल कुछ ऐसी सर्जरीज को परफॉर्म करने में करा जाता है जिसमें इंसान को क्या रहता है कि जब इंसान को सर्जरी कर रही हो तो उसे दर्द ना हो, वो बिल्कुल अवेयर ना हो और कुछ टाइम बाद वो उठ जाए। इसमें इंसान क्या रहता है, अनकॉन्शियस स्टेज पे रहता है। जनरल एनेस्थेटिक की कम से कम चार स्टेजेस होती हैं, ठीक है, वो मैं कभी आपको फिर से बताऊंगा क्या रहती है।
ठीक है। लेकिन जनरल एनेस्थेटिक पे हम अच्छे से बात करेंगे कि आ, क्या आइडियल जनरल एनेस्थेटिक रहते हैं और क्या उसकी स्टेजेस रहती है, उसके अलग से मैं वीडियो बनाऊंगा। इस वीडियो में मेरा जो काम था वो ये काम था कि एनेस्थेटिक एजेंट्स जो होते हैं उनके बारे में मैंने आपको बताया था, ठीक है। ऐसे करके एनेस्थेटिक एजेंट्स के बहुत सारे इस्तेमाल भी हैं, ठीक है, बहुत सारे ड्रॉबैक भी हैं, ठीक है। इस्तेमाल बहुत सारी सर्जरीज में काम आता है, ठीक है, पेनलेस सर्जरीज देने में सबसे अच्छा काम करता है, बहुत सक्षम है इस चीज़ में, ठीक है। ड्रॉबैक ये है कि मोस्ट ऑफ द एनेस्थेटिक्स का इस्तेमाल लोग रिक्रिएशनल पर्पसेस के लिए इस्तेमाल करते हैं, मतलब नशा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। कभी-कभी इसकी डोजेज इतनी मतलब अच्छी, मतलब लोगों को पता नहीं होता, लोग इसका इतना गलत इस्तेमाल कर लेते हैं कि एडिक्शन तो छोड़ने की एडिक्शन की तो बात ही नहीं कर रहे वो, अगर इसका इस्तेमाल अगर वो अपना डोज ऊपर नीचे हो जाएंगे तो सीधा भगवान को प्यारे हो जाएंगे, क्योंकि इसमें बहुत डोज का नियंत्रण ध्यान रखना पड़ता है। इवन जो भी आ, जो इसको ऑपरेशन की सर्जरी भी करते हैं वो भी जो डॉक्टर्स होने चाहिए वो कम से कम ना एक सर्टिफाइड एनेस्थेसियोलॉजिस्ट होने चाहिए, ठीक है। उसके लिए एक सी ए ए सर्टिफिकेट भी होता है, वो होना चाहिए। इवन हम किसी भी ऐसे डॉक्टर से इस चीज़ को करा नहीं सकते। तो कुल मिला के बात है कि इस्तेमाल भी है इन सब चीज़ों का, ठीक है, सर्जरीज, ठीक है, अलग अलग चीज़ों के लिए इस्तेमाल करा जाता है। ऐसे भी एनेस्थेटिक एजेंट्स होते हैं जैसे कि थायोपेंटल, पेंटनल सोडियम होता है, ठीक है, वो सच बुलवाने के लिए इस्तेमाल होता है, ठीक है, अलग अलग होते हैं, ठीक है। जनरल एनेस्थेटिक होता है, ये बार्बिचुरेट चुरेट की क्लास में आता है। तो ऐसे भी बहुत सारी चीज़ें रहती है। पर कुल मिला के मेरी जो इस वीडियो में बात थी वो थी कि Anesthesia होता क्या है, Anesthesia का मतलब क्या है, और मैंने आपको कुछ टाइप के एनेस्थेटिक एजेंट्स के बारे में बताया। अगली वीडियो में हम अगर बात करेंगे तो मैं बार्बिचुरेट्स के बारे में बात करूंगा और ऐसी आपको जो टर्मिनोलॉजीज है उसमें हम थोड़ा बात करेंगे जनरल एनेस्थेटिक्स के बारे में थोड़ा, और उनकी क्या आइडियल प्रॉपर्टीज होती हैं, what kind of stage of general anaesthesia, ठीक है, कैसे उसको रहता है, क्या क्या उसके स्टेज पे नियंत्रण क्या क्या रखा जाता है, थोड़ा हम उन पे बात करेंगे और कुछ एग्जाम्पल्स भी आपको बताऊंगा, जैसे प्रोपोफॉल हो गया, मिडोजोलाम्स हो गया, ठीक है, उसके बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है, ओके।